C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है सातवीं जमात के लिए Urdu की मुआविन दरसी किताब Urdu Guldasta. आइए सुनते हैं Urdu Guldasta. Sabaq नंबर चार, सफ़ा नंबर पंद्रह। Chand Nasihatein. काट लेना हर कठिन मंजिल का कुछ मुश्किल नहीं। एक ज़रा इंसान में चलने की हिम्मत चाहिए। मिल नहीं सकती निकम्मों को ज़माने में मुराद। कामयाबी की जो ख्वाहिश हो तो मेहनत चाहिए। खाक मेहनत हो सकेगी, हो न जब हाथों में ज़ोर। तंदुरुस्ती के लिए वर्जिश की आदत चाहिए। सफ़ा नंबर सोलह। खुश मिजाजी सा ज़माने में कोई जादू नहीं। हर कोई तहसीन कहे ऐसी तबीयत चाहिए। हंस के मिलना राम कर लेता है हर इंसान को। सबसे मीठा बोलने की तुमको आदत चाहिए। एक ही अल्लाह के बंदे हैं सब छोटे बड़े, अपने हम जिनसों से दुनिया में मोहब्बत चाहिए। है बुराई सी बुराई, काम कल पर छोड़ना। आज सब कुछ करके उठो, गर फरागत चाहिए। जो बुरों के पास बैठेगा, बुरा हो जाएगा। नेक होने के लिए नेकों की सोहबत चाहिए। सफ़ा नंबर सत्रह। साथ वाले देखना तुमसे न बढ़ जाएँ कहीं। जोश ऐसा चाहिए, ऐसी हमीयत चाहिए। हुक्मरां हो, कोई हो, अपना हो या बेगाना हो, दी खुदा ने जिसको इज़्ज़त, उसकी इज़्ज़त चाहिए। देख कर चलना, कुचल जाए न चींटी राह में। आदमी को बेज़ुबानों से भी उल्फत चाहिए। है इसी में भेद इज़्ज़त का अगर समझे कोई। छोटे बच्चों को बुज़ुर्गों की इताअत चाहिए। इल्म कहते हैं जिसे सबसे बड़ी दौलत है ये। ढूंढ लो इसको अगर दुनिया में इज़्ज़त चाहिए। सब बुरा कहते हैं लड़ने को, बुरी आदत है ये। साथ के लड़के जो हो, उनसे रफाकत चाहिए। हो जमात में शरारत करने वाले भी अगर, दूर की उनसे फ़कत साहब सलामत चाहिए। सफ़ा नंबर अट्ठारह। बाप दादों की बड़ाई पे न इतराना कभी, सब बड़ाई अपनी मेहनत की बदौलत चाहिए। चाहते हो गर कि सब छोटे बड़े इज़्ज़त करें, शर्म आँखों में, निगाहों में मुरव्वत चाहिए। बात ऊँची ज़ात में भी कोई इतराने की है, आदमी को अपने कामों की शराफत चाहिए। गर किताबें हो गई मैली तो क्या पढ़ने का लुत्फ, काम की चीजें हैं जो उनकी हिफाजत चाहिए। इकबाल। सवालात।
एक, सबसे मीठा बोलने की आदत का क्या फ़ायदा है? दो, अपने हम जिनसों से दुनिया में किस तरह मिलना चाहिए? तीन, बुरे लोगों के पास बैठने का क्या नतीजा होता है? चार, इस Nazm से क्या सबक मिलता है? इसी के साथ ये सबक यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बाटीलैंग लिंगडोह, समय फनकार सुंबुल शकील, एडिटिंग तनु गुप्ता, हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.